आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार। देखिए इस प्रश्न में कह रहा है कि यदि एक समकोण त्रिभुज का परिमाप 30 सेंटीमीटर है और इसका विकर्ण 13 सेंटीमीटर है तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा। और विकल्प दिया है 24 सेंटीमीटर स्क्वायर, 27 सेंटीमीटर स्क्वायर, 30 सेंटीमीटर स्क्वायर और 36 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब देखिए कोई समकोण त्रिभुज है, मान लेते हैं यहाँ पर एक समकोण त्रिभुज बना लेते हैं। ये आपके पास एक समकोण त्रिभुज है। अब इस समकोण त्रिभुज के बारे में दिया हुआ है कि इसका कर्ण, कर्ण जो मान लेते हैं ये 90 डिग्री है तो 90 डिग्री के सामने वाली भुजा को कर्ण कहते हैं, ये 13 सेंटीमीटर है और इसका परिमाप जो है वो 30 है। इसको x मान लेते हैं, ये y सेंटीमीटर मान लेते हैं। तो त्रिभुज का परिमाप तीनों भुजाओं का योग होता है, तो x जोड़ y जोड़ 13 ये 30 के बराबर हो जाएगा, जो कि परिमाप है। यानी इन दो भुजाओं का योग यानी x जोड़ y कितना आ जाएगा, x जोड़ y आ जाएगा आपके पास 17 के बराबर। अब देखिए त्रिभुज में क्या होता है, कर्ण का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योगफल के बराबर होता है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि x स्क्वायर जोड़ y स्क्वायर जो होगा वो 13 के वर्ग के बराबर होगा, 13 के वर्ग के बराबर होगा। अब इसको सरल जब करेंगे तो देखिए यह आ जाएगा एक्स स्क्वायर जोड़ वाई, वाई के जगह पर हम 17 माइनस एक्स लिख लेते हैं यहाँ से, y बराबर कितना आ जाएगा 17 माइनस एक्स। तो y का मान 17 माइनस एक्स इसमें रख देते हैं तो यह आ जाएगा 17 माइनस एक्स का वर्ग बराबर 13 का वर्ग, 13 का वर्ग एक सौ उनहत्तर आ जाएगा। अब इस समीकरण को सरल करके पहले x निकाल लेते हैं तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर जोड़, देखिए 17 माइनस एक्स, 17 का स्क्वायर आ जाएगा दो सौ नवासी जोड़ x square minus two A B यानी चौंतीस एक्स, ये किसके बराबर आ जाएगा वन सिक्सटी नाइन के बराबर आ जाएगा। अब इसको जब सरल करेंगे तो कितना आ जाएगा x square plus x square यानी टू एक्स स्क्वायर माइनस चौंतीस एक्स प्लस टू एट्टी नाइन यानी दो सौ नवासी और एक सौ उनहत्तर को इस तरफ कर लेते तो एक सौ उनहत्तर बराबर जीरो। इसको सरल करते हैं तो यह आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर माइनस चौंतीस एक्स जोड़, अब देखिए दो सौ नवासी में एक सौ उनहत्तर को घटाएंगे तो नौ, नौ में से नौ चला जाएगा शून्य, आठ में से छः चला जाएगा तो दो आ जाएगा और दो में से एक चला जाएगा तो एक आ जाएगा बराबर जीरो। अब इसमें क्या करते हैं हम दो से भाग, भाग दे देते हैं पूरे में, दो कॉमन कर लेते हैं तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस सत्रह एक्स जोड़ साठ बराबर शून्य। अब इस द्विघात समीकरण को हल करते हैं तो मध्य पद को तोड़ के इस प्रकार से लिखते हैं कि उनके, उनका योग मध्य पद ही रहे, लेकिन गुणनफल जो है वो साठ आ जाएगा। तो इसको लिख लेते हैं एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स माइनस पाँच एक्स जोड़ साठ बराबर शून्य, ऐसा। अब देखिए इन दो पदों में हम अगर x कॉमन कर लें तो ये कितना आ जाएगा, x into x minus twelve, और इनमें पाँच कॉमन माइनस पाँच कॉमन कर लेते तो x माइनस ट्वेल्व बराबर जीरो आ जाएगा। वापस इन दो पदों में x माइनस बारह कॉमन कर लेते तो x माइनस बारह गुना x माइनस पाँच बराबर जीरो आ जाएगा। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि x का दो मान आ रहा है, इसीलिए x बराबर बारह और x बराबर पाँच, ऐसा। अब जब x बराबर बारह है तो y बराबर कितना आ जाएगा, y बराबर सत्रह माइनस एक्स। तो इस प्रकार से x बराबर बारह तो y बराबर सत्रह माइनस बारह यानी पाँच आ जाएगा, या x बराबर पाँच तो y बराबर बारह, ऐसा आ जाएगा। तो x और y हमने निकाल लिया। अब देखिए समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, यहाँ से लिखेंगे तो दिए हुए जो त्रिभुज है इसका क्षेत्रफल आ जाएगा, त्रिभुज का समकोण त्रिभुज जो दिया हुआ उसका क्षेत्रफल आ जाएगा एक बट्टा दो गुना आधार गुना ऊंचाई, यानी ये एक बट्टा दो, दो गुना एक्स गुना वाई आ जाएगा। तो इसका मान आ जाएगा एक बट्टा दो गुना एक्स गुना वाई के बराबर। तो ये आ जाएगा एक बट्टा दो गुना एक्स का जो मान है वो बारह ले लेते हैं और वाई का मान पाँच, तो ये आ जाएगा छः, छः गुना पाँच अर्थात तीस सेंटीमीटर स्क्वायर त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा। अगर विकल्प में देखें तो तीस सेंटीमीटर स्क्वायर जो विकल्प सी में है तो सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। धन्यवाद।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।